सबसे पहले आता है आपका कि बैंकिंग है क्या बैंक क्या करता है देखो बैंक वह है जो बैंकिंग एक्टिविटीज करता है और बैंकिंग एक्टिविटीज क्या है to accept deposit and provide स face explodes चид loan यानि मेंली जो बैंक की बैंक क्या करता है जो बैंक किंक एक्तिबिटीज कों से है लोगों से उनकी जमा से प्सक्राइब करें सिंपली ये काम करता है कि मीडल में का ये रहा कम करता है संद्रैप्लस से वहाँ से तक है और जहां पर इसके रहाँ є बैंक का इतना सा काम है ठीक है अब जहां से देखिए बैंकिंग का इवल्वेशन कैसे बहुए इंडिया में आपका है इंडिया में कैसे कैसे डबलोप कोई देखिए सबसे पहले आपका ओफिशियली वर्ल्ड का फर्स्ट बैंक था कौनसा सेंट्रल बैंक ओफ इंगलेंड ठीक है कौनसा था सेंट्रल बैंक ओफ इंगलेंड जो कि आपका 1694 में बना फर्स्ट वर्ल्ल फर्स्ट बैंक था कौनसा सेंट्रल बैंक ओफ इंगलेंड ठीक है उसके बाद इंडिया में अगर बात करें तो इंडिया में जो फर्स्ट बैंक बना वो बना बैंक ओफ हिंद commercial bank बना वो बना अवद commercial bank कब बना आपका 1881 में ठीक है कौन सा बना 1881 में आपका बन गया अवद commercial bank इंडिया में जो आपका commercial bank आया ऐसा bank जिसमें ownership इंडिया की हो पहला जिसमें इंडियन लोगों का मतलब पैसा लगा वो था आपका पंजाब national bank ठीक है आपका जो इंडियन का बना वो कौन सा था पंजाब नेसल बैंक देखो ध्यान से सुनिये आपका क्या अभी इस्ट्री में आप पढ़ रहे हो कि फॉर्स्ट वर्ल्ड का तो चैंट्रल बैंक था ऑफ इंडिया का बैंक फिंदूस्तान अवद commercial bank आपका यह जो बैं सुंखिये नवाब पहले क्या होते थे presidency होती थी आपने सुना होगा नवाब बंगाल का नवाब यह में इसका थेटर इसका आपने सुना अवो तो ह dishwasply आवह मोर्सका जो रहाएं तो उनको बोलते थैंकल में इसको बना दिया को कलकत्स कि के मतलब तो यह कलकत्ता और बंगाल एक इसमें आपका बंगाल सुने सा अел बनिया है रहत ce excruci और आपका बना बैंकव वंब्रा और बना बारा अब येय्utz केन बाना बियक ने वाद आने बैंक व्म्मा नहीं में और तीसरा बना बना बैंक व्मधारा तीन हो व्म् है तेज रिखो क्या हुआ यह जो आपके तीनों बैंक बने कॉनख से में बना दिया इंपेरियल वैंक वैंक ओंडिया क्रिया इंपेरियल बैंक ओफ इंडिया ठीक है और किसने रिकमण किया जेंट एंस गेंज नि नो बैंक को मिलाकर इस बैंक मर्ज हो गए बैंक बंगार बैंक बंबे और मद्रास और मर्ज क्या बना दिया इंपेरियल बैंक ओफ इंडिया 1921 में बना और किस ने रिकमेंड दिया जेंस केंज ने जहां से सुनी अभी तक क्या पड़ा आपने फर्स्ट वर्ल्ड का जो फर्स्ट बैंक था वो था आपका बैंक ओफ इंग्लेंड इंडिया में बना आपका बैंक ओफ इंदुस्तान 1770 में कमर्शियल बैंक की बात करें तो अवद कमर्शियल बैंक 1881 में लेकिं इंडिया में अगर कमर्शियल बैंक की बात करें तो वो था आपका जिसमें इंडियन लोगों का पैसा था वो था पंजाब नेसल बैंक 1894 में आपका बन गया ठीक है तीन प्रेजिदेंशी बैंक थे प्रेजिदेंशी आपको बताया है मैंने कि वहां पर नवाब होते थे ला किंग होते थे किंगडम बोलते जैसे तो किया 1921 में किसने रिकमेंड किया जेम्स केंज ने बना दिया इंपीरियल बैंक ओफ इंडिया यहां तक समझ में आ गया हंजी बताओ मतलब इसमें जो आपके फंडिंग जो रही थी जो पैसा लगा था वह इंगलेंड वालों ने लगा हुआ था मोस्टली ठीक है इंडिया के लोगों ने इसमें लगाया था पंजाब ने असल बैंक ठीक है श्रवक कर दिया 1st July 1955 में और क्या बना दिया State Bank of India इंडिया ध्यान से सुनिए क्या कि अधिक कोई अपटेट कर लेंगे आप ठीक है जो देखे लेना आपको उने मुझे इसका धेहन नहीं है ठीक है उसके बाद देखिए इसके जो शेयर होल्डिंग है वो किस तरीके से बनी आपकी शेयर होल्डिंग शेयर होल्डिंग जो बनी SBI में 1955 में यानि imperial bank को जब nationalize किया गया nationalize का मतलब बता government उसके उनके shares purchase कर लेगी तो कैसे किया गया 92% of SBI RBI के पास चला गया और 8% आपके पास रहे गए सारे के सारे shareholders के पास मतलब जो old shareholders थे इंपिर यानि रेशो बना वो क्या बना 92 और 8 का 92 किसके पास RBI के पास और 8% चला गया जो old shareholders थे आपके imperial bank के ठीक है इसकी जब इसको बनाया गया तो इसकी capital रखी गए 200 क्रोड रूपीज 2 क्रोड shares और 100 का इच इस तरीके से बनाया गया इतना आपको इस करने की requirement है ने कि क्या capital है ठीक है इसकी आज की टाइम में से वर्किंग के बात करें तो 5000 क्रोड रूपीज है और इसका जो share holding है government का shares कितना है 68.61.28% बाकि different लोगों के पास है एक होता है government bank और एक होता है public sector bank दोनों में क्या difference होता देखिए government bank में 50% से ज्यादा share holding होती है government की जैसे कि यहां पर government की share holding है 61.28% इसलिए SBI आपका क्या है इसलिए SBI आपका क्या है government bank अब आप देखते हो Punjab National Bank Canada bank और different bank देखते हो इन में जो पैसा लगा होता है 50% से ज्यादा इसकी जो share holding है वो पॉब्लिक के पास है तो यह कौन से बैंक होते हैं कौन से हो गए आपके पॉब्लिक सेक्टर बैंक सुन रहे होगे मेरी बात में क्या बोलना हम आपको nationalized bank यह national logo के मतलब आप लोगों का पैसा लगा हुए बात समझ में आ गई क्या डिफ्रेंस से आपका गवर्मेंट बैंक और नेशनल बैंक में हंजी ठीक है यह तो 1955 में था उसके बाद गार्वेंट से गवर्मेंट ने पर्चेज कर लिया और एड़ परजेंट इसके पास पास शिक्टी वन पॉइंट परसेंट ठीक है अगर्जी तो इस तरीके से आपके पास और देखो इसके बाद हुआ क्या 1955 के बाद 1955 में इसने अपनी सेवन सबसीड starred बनाई जैसे अपने नाम उना होगा स्टेट बैंक ओप 53 प्तियाला स्टेट बैंक बेंक अ इन जैपूर स्टेट बैंक करनाट का इस तरीके इसने सेवन सब्सीडरी बनाई फिर क्या हुआ 2007 में दो सब्सीडरी को मिला दिया और एक अप्रेल 2017 में जितनी भी इसकी पांच सब्सीडरी बची हुई थी और भारती महिला बैंक मिला कर इसको मर्ज कर दिया गया सब्सीडरी में अगर आपको याद हो मतलब जितनी भी सब्सीडरी थी मैंने क्या बताया 1955 में सब्सीडरी बन गया इंपीरियल बैंक से सब्सीडरी में बनाया था उसको और बाकी जो पांच सब्सीडरी थे उसको सब्सीडरी में मर्ज कर दिया गया बारती महिला बैंक जो की इसका इंपक्त पड़ा था यह बहुत इंपोर्टेंट पॉइंट है जब यह मर्जर उआ तो तो SBI के जो share prices है वो तो हो गए decrease और subsidies के हो गए थे वो increase हो गए थे ऐसा क्यों हुआ क्योंकि subsidiary का पता था कि उनके shares SBI में जाएंगे SBI के shares हो जाएंगे तो उनकी demand बड़ी तो prices इनकी दिर होगे SBI में क्योंकि बहुत सारे लोग आ गए इसमें तो इसके prices आपके डाउन हो गए ठीक है तो यह अभी SBI की subsidiary वो यह है आपकी SBI life insurance limited SBI cards आपने देखा होगा ठीक है SBI cards and services SBI general insurance ठीक है GEO payment bank में भी 30% shares है आपका और yes bank में आपको पता होगा फ्रोड वाता थोड़े टाइम पहले तब government ने क्या किया RBI ने इसकी share holding 49% इसको yes bank की government को दे इसको SBI को दे तो यह इसकी subsidiary के रूप में काम करता है bank मतला SBI की subsidiary SBI life insurance cards SBI journal GEO payment और yes bank ठीक है यह वाली यह तो को यह था देखो क्या था कि पांच subsidiaries थी अब उनको पता है कि एक चोट चोटे bank के रूप में काम कर रहे थे एक बड़े bank के साथ मर्ज होंगे इनको पता था तो इनकी demand बड़ी इनकी demand बड़ी तो इनके share prices बढ़े अब share price बात की SBI की तो SBI में क्या हुआ SBI में बहुत सारे लोग एड होते चलेगे तो उसके share prices कम हो गए simple सी बात है जब supply बढ़ते तो prices कम हो जाते तो यहां पर यह चीज हो गई ठीक है और यह इसकी subsidiary life insurance, SBI cards, general insurance, geo payment और yes bank ठीक है तो यह था आपका SBI का आगे देखो बात आता है कि जहांचे देखिए कि कौन कंट्रोल करता है आपके banking sector को एक तो आपका है electronic data interface act जो आपका है 2002 में EDI act बोलते है IT act 2000 वो कंट्रोल करता है IT act जो यह आपका एक RBI act आपका करता है 1934 यह उसको कंट्रोल करता है ठीक है banking regulation act आपका 1949 यह regulate करता है ठीक है मतलब क्योंसे ना जाता है कि आपके banking sector को कौन कौन regulate करता है तो आपने क्या देखा एडियाई electronic data interface यह इसको कंट्रोल करता है RBI यह इसको कंट्रोल करता है RBI act 1934 और IT act 2000 यह इसको कंट्रोल करता है banking regulation act 1949 यह इसको regulate करता है ठीक है अब आजाओ भी RBI पे यह इसको regulate करता है RBI देखो कैसे बना कैसे अपका बनताग चला गया आज सिर्फ हमना हिस्ट्री पढ़ेंगे पूर banking की अभी आपने SBI का देखा जो SBI देख रही हो आपने देखा कहां से चलके आया है 1806 से चलके 1915 में SBI बना उसके बाद इसकी सब्सीड्री बनी फिर इसमें मिली भारती महिला बैंक को मिलाएगा तो यह आपने समझा भी अब बात करते हैं कैसे बना आर बेजो बनाता आपका आर वे जो इसका एक्ट है 1934 इसका नाम है आपका क्या है आर वियाई एक नाइंटी थिफोर इस एक्ट के अंदर कि आपके इंडिया में एक चेंट्रल बैंक होना चीए तो कौन सा कमिशन फिल्टन यंग कमिशन ने का कि एक बैंक होना चीए और इसकी रिकमेंडेशन पे आपकी फर्स्ट अप्रेल 1934 को और बना दिया गया और जब और बनाया गया तो क्या रखे गए पांच लाग शेस और गवर्मेंट ने अक्वायर किया कब फर्स्ट जनवरी 1949 में यहनी नेस्टलाइजीशन हो गया और बनाया गया बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट नाइंटिन फोटी नाइन यह एक्ट आपका बन किया आया हां इस एक्ट की रिकम्ट आपका हिल्टन यंग कमीशन ने रिकमेंड किया और आपका आर्बिया बन गया फर्स्ट अप्रेल 1934 देखो 35 सुरी देखो यह क्यूशन ना डेट में आपकी कन्फिजन होती है याद रखना इसकी एस्टिबिस्मेंट डेट है फर्स्ट अप्रे टिक है जब आपका फाइनशल इस टार्ट फ़ा इसकी न्यू इर निव इर फर्स्ट जनवरी दोनों आप क्या होता है कि ऐसे ओफ्री आपर यह लिख देता फ्रस्ट अप्रेल इह बिल्कुल आपको इंजिक पता हो कि यह फस्ट अप्रेल है ठीक है क्या आपकी फर्स्ट ठीक है यह तो था आपके RBI जबनने तक का अगर आप आगे देखिए बैंको जो आपके नेसलाइस बैंक है आप देखते हो पी एन भी कैनरा बैंक यह कैसे बने इनकी क्या हिस्त्री है इनका भी देखो देखो 19 इंडिया में ना क्या था सारे के सारे प्राइवेट सेक्टर ब है उसके डिसीजन बड़े अच्छे थे देखो कैसे किसी भी आम अभी देखो आप कर प्रेजेंट की बात कर रहे हो 2022 की बात कर रहे हूं अगर आप अप लोन लेने जाओ तो आपको आसानी से लोन नहीं मिलेगा इवन कोई फॉर्मर जाएगा तो उसको बहुत सारी आपको 1960 की उसमें क्या हो रहा होगा उसमें आप देखे कि लोगों तक पैसा पोचा है नहीं आपके अकाउंट का थुल है जब आपकी जन धनी ओजना जब आई है 2014 में मोस्टली के अकाउंट तब उपन हुए है ठीक है तो उस वक्त की बात कर रहा हूं तो उस वक्त क्या प्रोब कंडिशन का मतलब समझ में आया कि उनकी जो कैपिटल है उनके खरीदना गवर्मेंट परचेज कर लेगी कंडिशन क्या रखी पहली आपका नैटीन जुलाई आपकी 1969 में कंडिशन कितने बैंकों का 14 बैंक्स का कंडिशन क्या जिसकी पेड़ आप कॉन सी कैपिटल पेड़ करोड या उससे ज्यादा थी कंडिशन ध्यान से सुनों पहला नैटीन जुलाई 1969 में 14 बैंक्स का हुआ और किनका जिनकी पेड़ आप कैपिटल फिप्टी करोड या उससे ज्यादा थी दूसरा नैटीन हुआ आपका 6 अप्रेल 1980 में कितने बैंकों का शिक्स बैंक्स का ठी क्या जिसकी पेड़ अप कैपिटल 200 करोड या उससे उपर थी ठीक है तो कितने नैसलाइस बैंक होगे 14 प्लस में 6 20 बैंक हो गए थे आपका पतक 80 तक 1993 में क्या हुआ एक बैंक था न्यू डवलप्मेंट बैंक पर न्यू बैंक आप इंडिया 1993 में इसको मर्ज कर दिया गय कितना बच गया 19 आपके नैसलाइस बैंक बन गए यहां तक कोई डाउट है कि अब ही बताओ बहुत ही इंट्रेस्टिंग है आपने बैंकिंग हिस्ट्री अगर पहले पढ़िए तो बहुत अच्छा है अब आप देखोंगे तो बैंक बन कैसे रहे हैं देखों आप कुस न बैंक और आपका बैंको लगा थीनो को मतलब मिला के बना थचाए पेंको बरोड़े मतलब विजिया वर्वका देंग घ्र कर लिया-घ्र प्लस में वन यानि 17 बैंक हो गए क्योंकि तीन को मिलाकर एक बना देखितने बच कि आपके नेस लाइस बैंक के नेसीव बैंक बन गए ठीक है उसके बाद देखिये उसके बाद क्या हुआ आपके पास देखिये उसके बाद आपका हुआ 1st April 2020 को एक साल के बाद ही देखिए आपने यहां पर कब किया है यहां पर आपके 1st April 19 यहां पर 20 यहां पर क्या हुआ आपके 10 banks को मिलाकर 4 banks मना दिये 10 nationalized bank है उसको मिलाकर 4 nationalized bank मना दिये थे आपने देखा होगा कैसे OBC, Oriental Bank of Commerce plus United Bank of Commerce Bank of India, Punjab National Bank आपका ठीक है दूसरा syndicate bank को Canera bank में मिला दिया गया ठीक है अंत्रा bank plus corporation bank plus union bank of India यह बना दिया गया union bank of India ठीक है और इलावाद bank को मर्ज कर दिया गया Indian bank में तो देखो कितने bank होगे थे आपके पास आपने पढ़ा था 19 फिर आपने क्या किया आपने फिर क्या किया था बताओ थी प्लस वन आगे हाँ यह सोरी यह 920 होगे ठीक है ओके आपके फोर्टी प्लस 620 माइनस 1 फिर आपके पास आए 19 माइनस 3 प्लस में 1 और यह बनके 17 और 17 चे आगे अभी क्या हुआ 17 चे आगे ऐसे हुआ आपका कि कितने बैंक दस मिलाए दस को मिलाके चार बना दिये तो यानि माइनस 10 और प्लस के 4 वैल्यू कितनी बच गई 11 तो आप से पूछे कि कितने बैंक है तो आपका होगे कि 11 नेसलाइज बैंक आज के तहीं कितने है 11 नेसलाइज बैंक कंसर्प समझ में आएगी कैसे कैसे बना है फूरा प्रोसेस हंजी ठीक है देखो जहां से सुनों फिर से बता देते हैं कोई इशू नहीं है पहले आया 1969 कितने बैंक 14 का नेसलाइजेशन 1980 कितने का छे का इसकी कंडिशन थी कितनी पेड़ कैपिटल 50 करोड और इसकी कैपिटल 200 करोड रुपीज ठीक है टोटल बैंक हो गए 20, 1993 आ गया एक था न्यू बैंक ओफ इंडिया उसको आपने मर्ज कर दिया गया पी एन बी में एक कम कर दो आगे 19 फिर आपके पास आ गया था 2019 19 में क्या हुआ तीन बैंक मिलाकर देन विजिया बैंक देना बैंक और आपका बैंको बरोदा तीनों को आपने माइनस करके एक में मर्ज कर दिया गया तो यह आपके बच गए 17 और एक साल के बाद 1st April 2020 को 10 बैंको को मिलाकर 4 बैंक बना दिये गए तो माइनस 10 प्लस में 4 तो 11 क्या बच गए आपके पास नेसलाइज बैंक बच गए आगे समझ में ठीक है देखो यह रिख ला 14 पस 6 माइनस 1 3 प्लस 1 10 माइनस और यह 11 बैंक आपके बच गए ठीक है बहुत अच्छे आपको यहां तक कोई डाउट नहीं है हाँ नहीं आपको इतना पता हो कि 1960 में कंडिशन तो पता होने चाहिए ना कि में 50 क्रोड थे जब आपका यह तो याद होने चाहिए आपको आराम से पता लग गया कि 11 बैंक बने कैसे कैसे बने पूरी इस्ट्री बता दी मैंने आपको पिछे सब तक की है ना देखो अब यह गवर्मेंट और उस गवर्मेंट में फलक देखो 1969 में 1969 थी उसमें क्या हुआ देखे भई आपके नेसलाइज बैंक होगे 11 और एक आपका प्ब्लिक शेक्टर बैंक यह और लिख है बां और एक आपका熏 तब्लिक इस तरह से आपने लिखा बांसे नहीं फेक्मार नेसलाइज बैंक आर पर बैंक चैया तो ब्लीक शेक्ट बैंक एगट funcion बेंक स्क्राइस बेंग नोट नैयशुलाइज भैंक साल मतलग जतने भी आपके पीश्चेक्टर बैंक है वह व 스окой नहीं है क्यों की है क्यों मैंने क्या बताया सारे ये अत्तु अत्ति इस चेंज तर्फिस मेडा है है लेकिन सारे पॉब्लिक सेक्टर बैंक नेसलाइज नहीं है इस तरीके से आपके बैंक बने हैं देखो मर्ज बैंक कौन-कौन से अगर आप से पूछे क्रिशन में आ जाए तो देखो आपका मर्ज बैंक सारे सबसीडरी बैंक बरोदा मर्ज बैंक देखा आपने कैनरा बैंक मर्ज बैंक है यूनियन बैंक यह मर्ज बैंक के मिला जिया गया यह मर्ज बैंक है उसके अलावा जो इंडिपेंडेंट बैंक बच गई वह कौन से थे इंडियन और सीज बेंक य युको वैंक वैंक ओफ महाराश्टरा पंजाब इंड्सिन्द बैंक बेंक अफ इंडिया और सेंटम बैंक ऊफ इंडिया यह सारे आपके और यह टाइम टू टाइम अपडेट होता रहता है लेटेस्ट हम देख लेगे क्या बिसिकली यही होगा आपका जदा चेंज नहीं मिलेगा आपका टॉप है ओवरॉल बैंक की बात करें तो आपका SDFC टॉप पे चलता है ठीक है ओवरॉल की बात करें सहं है एसिप आई आपका पड़ी अकच्क में के डीक है तो milhões कैणकर उन्ट उपयार फाद का है शेखते हों अइन जो पता लगा आपको चमा बनिस होगी अपने से नाशससनग बैंक में उसके भी हो वह मिग आपं पड़तेा है पहले आपने देखा होगा गुडगाउं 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 गुडगा यह कैसे होता है जो आपके और भी है रिजनल रूरल बैंक मतलब रूरल एरिया के डवलपमेंट के लिए बनाया था और भी देखो क्या हो रहा था फार्मर सेक्टर्स को लोन नहीं दे पा रहा था था अपके इंट्रा गांधी आतो गई उसने डिसीजन लिया लेकिन उन्होंने देखा कि फार्मर स्था अभी भी पैसा नहीं पोच रहा तो उन्होंने रिजनल रूरल यानी डूरल के डवलपमेंट के लिए आपके नए बैंक बनाए जिसका नाम रखा रिजनल रूरल बैंक या रखना कब बने सेकेंड अक्टूबर 1975 को सेकेंड अक्टूबर 1975 को आपके यह बन गए ठीक है लेकिन इसका एक्ट बना बाद में कब बना एक्ट बन गया 1976 कोई बात नहीं आरभी एक्ट जो बना वह कब बना आपका 1976 इसका एक्ट बना ठीक है जब यह बना तब कोंसी कमिट्येशी और हम आट्पी कुंड होते इसके कानिक्ट गवर्न थे हमें हें हरे पनक하세요 गया एक्ट इसका बाद में बनाये गया धिक है वन्हिए पहले गया और एक्ट इसका बाद में बनाएगे इस तरीके से इसका और यह बनाये गया तो कैसे बनाये गया विए सेंट्रल जो गोवर्मेंट थी उसका सेयर था 50% ठीक है एक आया आपका स्पोंसर बैंक स्पोंसर बैंक कुछ होता है जो इसको स्पोंसर करेगा जैसे आपका सर्व हरियाना ग्रामिन बैंक है अगर आपने देखा होगा उसकी ब्रांच पर लिखा होता है पी एन भी या परशेंट तो आएगी आपकी Central Government से और Sponsor Bank से 35 परशेंट और State Government से 15 परशेंट बार में का गया कि इसको चेंज किया जाए 60 20 और 20 लेकिन क्या हुआ कि 1987 में केलकर कमेटी आई और उसने कहा कि कोई भी नया अर आर भी ओपन नहीं करना बंद करा दिया अब कि क्या सिंसे कमेटी तो क्यारे वोपन पे मतलब रोक लगा दी तो आप लिखोगे केलकर कमीटी अब बनाए तब कीरे इस होता किया क्या है नए और भी उपन नहीं हुए उसके बाद 87 के बाद को यार भी नहीं हुए ठीक है बलकि मर्ज होते चले गए सारे के सारे जितने भी आर भी थे आपस में मर्ज होते चले गए ठीक है तो क्या से रही है आद रखना यही आता है 50% 35% 15% टोटल 100% कैपिटल इस तरीके से आपकी सब्सक्राइब होती है ठीक है और यह बाद में रखागी अब यह जब बने तब तो यह था बाद में रखागी 60 20 20 करेंगे लेकिन बाद 87 के बाद बने नहीं है तो इसके कोई यूजी नहीं है ठीक है ओके अब यह पढ़ लिया आपन सारी सारी आपको याद रिखनी होगी कि कौन सा कभी क्या बना ठीक है अब ज्यान से देखो आपका आया इंडेस्ट्रियल डावलेप्मेंट जो बैंक्स आई इंडिया में वह कब आए ठीक है कैसे कैसे आपके इंडिया में आई समसे पहले आया 1948 में आपका आई एपसी प्राडी षत इंडीशन को प्रस्ट इंडेस्ट्रियल डावल्शी आई निम पॉलिशन से पाले डावविकलीं पॉलिश्य डैसे स्टेरुट में Kenya सेंड्भी स्टेक्मेंटbelt अब है और उसके बाद आपके पॉलिशेट्मेंट 80 वह इतनी इंपोर्टेंट हैं नहीं लेकिन स्टेट्मेंट ती उसके बाद आई 1991 में आपकी जो new economic policy आई New economic policy बोल सकते हो आप इसको new industrial policy बोल सकते हो इस तरह के से आपके पास आई और यह उसमें तो आपको पता है क्या था LPG liberalization privatization globalization ठीक है तो यह business environment का पार यह आपके स्लेबर से आउट कर दिया गया लेकिन करना नहीं चाहिए था इस जो 1948 में जो पॉलिश आई थी ना जिसका मेन अब्जेक्टिव था इंडस्टिरलाइजेशन कि इंडस्ट्री ग्रोग रहे क्योंकि हमें पैसा चाहिए तो सारी कि सारी पब्लिक सेक्टर के लिए आपको िया फिर हापका बना ICCI लेकिन इसमें कोपुरेट किया था इसने WRBT USA हो कि आपके public sector आपके और प्राइवेट अपका डवलब हो लोन मिल जाए आपको लेकिन इसने बैंक के रूप में कब से स्टार्ट किया कोर्परेशन था यह पहले फिर यह कब बना फिर यह बना आपका 1995 में एक आपका प्राइबेट सेक्टर बैंक ठीक है 1964 में क्या क्या आया आपके पास बैंकिंग सेक्टर में यूटी यूनी ट्रस्ट ऑफ इंडिया इंडर्स्टियल डवलप्मेंट बैंक ऑफ इंडिया देखे मेरे बाद ध्यान से सुनिए यह आपका फर्स्ट आपका फाइनिंशिल कोर्परेशन था एक लार्जस इंडर्स्टी के लिए आपका बना था आई इनवे स्टिल डावलपमेंट स्पैसरेफिक बना दिया गया फरस्ट फाइनिशिल कोरपेशन था इफसे लिए और सिर्फ स्पैसरेफिक बनाएगा इस के लिए लगविश्ट इंडर्श्ट्री के लिए वह कौन सा था आपका 1964 में बन गया क्या नाम रखा गया अब देखो आपने देखा होगा unit trust of India जो यूटिया की बात हो रही है जो आज का जो Axis Bank है ना वही आपका unit trust of India 2004 में दो यूटिया वन और टू का डिवलफ हुआ एक ने banking sector ने mutual fund का काम किया एक और इंट्रेस्टिंग बात यह है कि 1987 तक mutual fund में इसके पास monopoly थी कोई आयाय नहीं एंटर नहीं कर पाई ठीक है मतलब monopoly थी बाद में SBI एंटर हुआ उसके बाद आपका यह हुआ 1976 में देखो क्या हुआ यह जो बना आपका IDBI पूरा का पूरा जो share holding थी वह किसके पास थी वह से थी RBI के पास इसकी जो ownership है वह ले ली फिर किसने 1976 में किसने 100% share holding Central Government में तो यह Central Government का बैंक बन गया ठीक है 1993 में इसने पहली बार जो IDBI था इसने अपने share capital issue स्टार्ट करना शुरू करती है जहां से देखो 48 में IFCI 55 में ICICI 64 में UTI IDBI 1976 में क्या हुआ जो यह आपका IDBI था इसकी जो share holding थी सारी की सारी government ने ले लिए government undertaking हो गया 1993 में इसने अपनी पहली बार अपनी capital public में issue कर दी यह वाली आपका आप ध्यान तखेंगे क्या क्या हुआ अभी तक ठीक है उसके बाद बन गया देखो यह जो आपका IDBI था largest large industries को तो लोन दे रहा था companies को लेकिन यह fail हो गया small industries को लोन देने के लिए तो इसके लिए आपका आया क्या सिट भी small industrial development bank of india कब बना आपका इसका जो एक्ट है वो तो 1989 में है और यह बन गया आपका 2 अप्रेल 2 अप्रेल 1990 को यह इंडिया में बन गया काम क्या था इसका यह जो आपके small industrial है उसको लोन देना क्यों यह किस बज़े से बना था आपकी जो IDBI था वो लोन देने में आपका successful नहीं हो रहा था ठीक है अब बाद में क्या हुआ यह इंड्रस्टी को लोन दे रहा था लेकिन यह जो आपका नहीं जो आपके छोटे छोटे इंवेस्टर से जो अपना काम स्टार्ट करना चाहते हैं उनको लोन नहीं दे रहा उनके लिए आपका आगया मुद्रा बैंक मतला इसका काम क्या है जो भी स्टार्ट अफ है जो भी स्टार्ट अफ है उनके लिए लोन देना तीन काटेगरी के देता है सिसू किसोर तरुन यह पूरा डिटेल में पढ़ेंगे जब इसकी बारी आएगी हम पढ़नेंगे तब देखो आईड़ी बना 1964 में इसकी की लिमेटेसंस था कि लार्ज इंडेस्टी को दे रहा है तो बन गया सिडवी 1990 में इसकी लिमेटेसंस थी की इंडेस्टी को बैंक को फाइनस कर देगा ठीक है तो यह क्या होता है आपकी रिफाइनसिंग होती है उसके बाद क्या हुआ 21 जनवरी 2019 को 21 जनवरी 2019 को 51% share holdings of IDBI LIC ने पर्चेज कर ली किसने परचेज कर ली LIC ने क्या कर लिया परचेज कर ली अकवायर कर लिया 51% share holdings of IDBI और IDB क्या बन गया private sector bank बन गया क्या बन गया private sector bank बन गया ठीक है हाँ मैं पूछ लाता जो आपके जो currency है जो RBA issue करता है उसको क्या बोलते हैं लीगल टेंडर जब भी कोई currency कोई Central bank approve करता है उसको बोलते हैं legal tender ौइंदर क्या हुआ हमें बता हो क्या अपराणी को सेंट्रल पैंक के आपका अपरू करने और नहीं कि अब टो मत Animation कि वह आपका लीगल टैंडर में नहीं अब मेरा अगला क्यूशन जो में क्यूशन वो यह है आपने देखा है कि हर एक नोट पे महात्मा गांदी की पिक्चर होती है होती है ना मेरा क्यूशन यह कब से है मतलब है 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 होगी है ना हना है कि जन्म से तो है आपके जन्म से तो है आपने देखा जब बेकल देख लिया अब आप 20 stick आप यह अब तोसका तो आपके लिए आंगे मेरा अवज़े कहां पर निखेंतों ब'm दारत का मतलब बहता है जिसके पास है ठीक है होल्डर तो अब मेरा किसन क्या था कि आप यह जो गांदी की पिक्चर है यह कब सी है ठीक है तो आप देखते हैं कल की क्लास में आप लेके आते या नहीं नहीं लेके आएंगे तो फिर मेरे को हाँ देख लिया रेरी गूड सेकेंड देखो क्या हुआ नाइटिन सिक्टिन में आपको देखो बहुत ही है कि लार्जस्ट रही आपकी बैंकिंग सेक्टर के लिए आपने देखो नेसलाइजिशन किया महात्मा गांदी की जैनती आई 2nd October 1969 में क्या हुआ आपको देखो जब आप महात्मा गांदी को लेखे तो आपसे कोई पुछे कि कभ से आए नोट की पूरी इस्ट्री है पहले आप नोट देखो वैसे होते थे आपका उस्तमवाड़ा साहीन होता था उसे पहले पिछे आपने देखा होगा वह पिछे संसत्वावन का भी देखा होगा तो अलग थीक है शावास जी कहा रहे है कि गंदी जी की अंति पर होगे उसके बाद ठीक है हाँ तभी आए हाँ बोलो है हमने पढ़ लिया LIC को कब एक वायर कर लिया और सब्सीड्री बनेगी अब आगे आपका नाबाड नाबाड कब बना वह आपका नाबाड आपका आपका नाबाड नेशनल बैंक फोर अग्रिकल्चर रूरल डवलप्मेंट देखो मेरे बाद ध्यान से सुनू अग्रिकल्चर स्पेसेफिक बैंक बनाएगा जैसे अररबी थे उनको कंट्रोल करने के लिए बड़े ओर्गनाइजिशन की रिक्वार्मेंट पड़ी जैसे नेशनल बैंक फोर एग्रिकल्चर रूरल रूरल डवलप्मेंट और कौन सी कमेटी थी यह बहुत इंपोर्टेंट है आपकी सिव रमन कमेटी यह आपकी डवलप कर आई कब बना 12 जुलाई 1982 को आपका जो एक्जीम बैंक है एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक यह बना आपक आपका 1982 में आपका जनवरी 1st से 82 में आपका ही बन गया ठीक है बैंकिंग जो आपका डवलप्मेंट है उसको इस तरीके से केटेग्राइज किया है देखो कैसे पहला फेस वन प्रेस बना कौन सा है प्री नेशलाइजिशन फेस देखो पास्पन में पहला अस बीका नेशल चैनकिन इस प्रेस आजिया गया कंस्लिडीशन किया घ्राइज फेस आया के बदेशन फैनेंशिन और के बंकिंग कर रीजारह चैनन इसिरगांकिंग नर्चीन जम कमेटी मीइन अटर गया प्रशन में मलोतरा का मैटी नाइन इसंड का सब्राइज के उसके मैं अभी रहा है उसको के स्पाइव फ्यव कि कब से ऐगा फ्यस फाइव आएगा तू थू थावजन नाइनлан है नाइन्तिंट से एटीजों क्या फिर से konsolidation वागों का कंसोलिडेशन एंड प्राइवेटाइजेशन यह आपका फेस फाइव बनेगा मैंने एड कर दिया ठीक है तो तो कब तक 90 जो चलता ही रहा है अभी तो ऐसी नहीं होता ना पचाल दस-वीश साल चलेगा ना जब तक उताल रहा है मर्जर अभी प्राइवेट शेक्टर चल रह है तस्वीश साल चले गई है अब डेट अभी है और यह इसमें नहीं रहा है प्राइवेट टू यह आपका ओन वर्ड्स 2004 से ओन वर्ड्स लिख रहा है तो अभी क्या है 2018 तक आगया ओन वर्ड्स अभी आपका वह चलेगा प्राइवेटेशन का ठीक है तो इस तरीके से यहां तक पढ़ लिया नेक्स्ट क्लास में बाकी डिसकस करेंगे मिलते हैं तो